नमस्कार, मैं अभिषेक राज। तो चलिए आज हम बात करने वाले हैं CITS admission 2019 के लिए जो काउंसलिंग का नया गाइडलाइन जारी किया गया है डीजीटी की तरफ से। इस गाइडलाइन के बारे में हम बात करते हैं। बहुत सारा कन्फ्यूजन था कि काउंसलिंग कब से होगा, कैसे होगा इत्यादि। इस बार नियम को थोड़ा चेंज किया है, पहले ऐसे नहीं था, लेकिन इस बार बहुत चीज़ यहाँ पर चेंज दिखाई दे रहा है। तो चलिए इस सारे चीज़ों के बारे में हम जानकारी देंगे आपको। यहाँ पर देख सकते हैं A I C E T C I T S result दो हज़ार उन्नीस, log in to view mark scored. आपने जो, जो आपका मार्क्स आया हुआ है एग्जाम में, उसका यहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिए काउंसलिंग डेट एंड इंस्ट्रक्शन के बारे में यहाँ पर दे रखा है, तो इसको क्लिक करके हम आएंगे तो यहाँ पे हमें इस तरह का फ्रंट दिखेगा। तो इसमें बहुत सारा चीज़ हमें दिखाई दे रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं फर्स्ट राउंड जो स्टार्ट हुआ काउंसलिंग पंद्रह जून से है और सैटरडे से स्टार्ट हो रहा है, मतलब कल से। और इसमें आपको फ़ी देना होगा, एक हज़ार रुपया फ़ी लग रहा है इत्यादि के बारे में हम पूरा डिटेल्स में बात करते हैं। तो चलिए पहले इसमें कुछ ज़्यादा कुछ गाइडलाइन है उसके बारे में हम जानकारी लेते हैं। इंस्ट्रक्शन को यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो चलिए पूरा इंस्ट्रक्शन को हम डाउनलोड करते हैं और देखिए ये इंस्ट्रक्शन डाउनलोड हो चुका है और इसके लास्ट में हम बताएंगे फर्स्ट, सेकंड और थर्ड काउंसलिंग कैसे होगा। तो पूरा इंस्ट्रक्शन को हम लोग रीड करते हैं वन बाई वन, क्योंकि बहुत ज़रूरी है। ज़रूरी इसलिए है कि सारा प्रोसीजर आपको मालूम होना चाहिए काउंसलिंग का, नहीं तो फिर आगे प्रॉब्लम हो सकती है। तो वीडियो लंबा होगा ज़रूर, लेकिन सारे प्रोसीजर को अच्छे से समझ लीजिएगा। पूरा हिंदी में मैं इसको डिस्कस करने वाला हूँ, कैसे कैसे होगा, तो सारा चीज़ आपको देखना बेहद जरूरी है। इसके बाद ही कॉलेज चॉइस कीजिएगा, नहीं तो आगे आपको प्रॉब्लम हो सकता है। ये यहाँ पे हम पीडीएफ के थ्रू डिस्कस करते हैं सारे पॉइंट्स को। और यहाँ पे बहुत सारे पॉइंट्स है, वन टू करके बहुत सारे पॉइंट्स दिया गया है, इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं हिंदी में। आप एक एक पॉइंट को अच्छे से समझ लीजिए, इसके बाद ही आप कॉलेज चॉइस कीजिएगा, काउंसलिंग कीजिएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सी I T दो हज़ार उन्नीस counselling admission process instruction to candidate, आपके लिए इंस्ट्रक्शन है। आ, इसमें पहला पॉइंट में बताया गया है कि चौंतीस ट्रेड के लिए आ, जितने भी एन एस टी I है और I T U T है, जो प्राइवेट है और जो गवर्नमेंट है, जो स्टेट गवर्नमेंट है, उसमें एडमिशन लिया जाएगा। इसके लिए क्या प्रोसेस है, स्टेप क्या है, स्टेप के बारे में जिक्र किया गया है। पहला स्टेप क्या होगा, आप लॉग, आपको लॉगिन करना होगा आपके लॉगिन पैनल में, जैसे आप ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डालकर लॉगिन करते हैं। इसके बाद इंस्टीट्यूट को सिलेक्शन करना होगा, फी पेमेंट करना होगा, वेरीफाई करना होगा, आपका डायनेमिक रैंकिंग रहेगा, मतलब रैंकिंग चेंज होगा। इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में बहुत अच्छे से, आप नेक्स्ट देखिएगा। इसके बाद आप देख सकते हैं आपका ऑटोमेटिकली आपका फाइनलाइज होगा, कौन सा आपका किस कॉलेज आप कौन सा कॉलेज आपको मिला है, और ये जो सारा चीज़ आपके ए आई सी टी मार्क्स के ऊपर डिपेंड करेगा, रिजर्वेशन और जिस इंस्टीट्यूट में कितना सीट अवेलेबल है उसके बिहाफ पे। इसके अलावा आपको डॉक्यूमेंट वेरीफाई करना होगा एन एस टी I में जाकर, और बहुत सारा प्रोसेस दिया है। चलिए सारे प्रोसेस को हम समझते हैं। तो चलिए हम तीसरे नंबर की बात करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो तीसरे नंबर पे कट ऑफ का जिक्र किया गया है, तो ये बेहद ही इंपॉर्टेंट है, ये इस, इसको समझना।
क्योंकि देखिए यहाँ पे आपका सौ नंबर का एग्जाम हुआ था, उसमें जनरल कैटेगरी के लिए थर्टी थ्री नंबर लाना बेहद इंपॉर्टेंट है। इससे जिसका भी नंबर कम है वो काउंसलिंग में भाग नहीं लेगा, उसका एडमिशन नहीं होगा। तो ज़रूरी है कि थर्टी थ्री नंबर होना चाहिए जो जनरल कैटेगरी में आते हैं। और ओबीसी, जो ओबीसी है उनको ट्वेंटी नाइन नंबर होना चाहिए। अगर ट्वेंटी नाइन से कम है तो ओबीसी वाले इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे। और जनरल कैटेगरी में जो ई डब्ल्यू एस वाले हैं, आप जानते होंगे जो जिनका गरीबी रेखा से नीचे हैं, जिनको बोलते हैं कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, आठ लाख तक का जिनका आय है वो इसमें आएंगे, ओबीसी वाले में आएंगे, और उनका भी उनतीस नंबर होना चाहिए। इसके अलावा एस सी एस टी है उनका बीस नंबर होना चाहिए, बीस से मतलब कम नहीं होना चाहिए, और उनतीस से कम नहीं होना चाहिए, थर्टी थ्री से कम नहीं होना चाहिए। जिनका कम है उनका एडमिशन नहीं होगा, वो काउंसलिंग में भाग नहीं लेंगे। ये बेहद इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखिएगा। बहुत सारे लोग मैसेज कर रहे थे कि मेरा तीस नंबर है, पच्चीस नंबर है, तो आप देख ले, देख सकते हैं अपने कैटेगरी के अनुसार। यहाँ पे मेल और फीमेल की यहाँ पे कोई जिक्र नहीं किया गया, मतलब सबके लिए है। चौथे नंबर की बात करें तो सौ रुपये काउंसलिंग फी लगेगा आपको, जो कि नॉन रिफंडेबल होगा। एक बार आप सौ रुपये जमा कर दीजिएगा तो दोबारा आपका वापस नहीं होगा, आपका एडमिशन हो या नहीं हो, ये दोनों कंडीशन में रहेगा। लेकिन काउंसलिंग फ़ी के साथ एक अच्छी चीज़ ये है कि आपका जो काउंसलिंग फ़ी है वो एडमिशन फ़ी में ऐड हो जाएगा। मतलब जो एडमिशन फ़ी होगा, जितना मान लीजिए कि एडमिशन फ़ी पैंतीस सौ रुपया है, आप पहले से एक हज़ार रुपया काउंसलिंग में जमा कर चुके हैं तो इसमें से माइनस हो जाएगा। मतलब अब आपको मात्र पच्चीस सौ रुपया देना होगा एडमिशन के टाइम, मतलब एक हज़ार रुपया रिड्यूस कर दिया, कम कर दिया जाएगा आपका, एडजस्ट हो जाएगा किसमें, एडमिशन फ़ी में। तो उनके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा जो एडमिशन ले लेंगे। अब पाँचवें नंबर की हम बात करते हैं, फेज ऑफ काउंसलिंग दे, दे रखा है। तो C I T S online counselling counselling किया जाएगा, और जो थ्री फेज होगा, तीन फेज होगा। पहला first round counselling, second round counselling और तीसरा है M O P M O P up round counselling. इसका मतलब फाइनल, मतलब अंतिम में जो बचा है उसके लिए। तो ये तीन काउंसलिंग होगा, तीनों के बारे में हम जानकारी देते हैं। चलिए नेक्स्ट स्लाइड ओपन करते हैं। चलिए नेक्स्ट छठे नंबर, सिक्स नंबर की हम बात करते हैं। तो सिक्स नंबर पे यहाँ पे दे रखा है कि किस तरह से हमको काउंसलिंग के लिए कॉलेज चॉइस करना है। तो सबसे पहले जितने भी कैंडिडेट है जिनका नंबर कट ऑफ मार्क्स से ज़्यादा है वो अपने लॉगिन करेंगे, जो लॉगिन आईडी आपको दिया गया है, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डालकर, और कम से कम पाँच कॉलेज का चॉइस करना है आपको। पाँच कॉलेज आपको चॉइस करना होगा। जिनका नेक्स्ट है, जिनका कॉलेज पाँच से कम है, मान लीजिए कोई कोर्स है जिसमें पाँच कॉलेज नहीं है, तीन ही कॉलेज में कोर्स है, तो उनके लिए रहेगा कि जितना कॉलेज उतना चॉइस कर लीजिए। मान लीजिए पाँच से कम है तो जितना होगा सबको करना होगा। मतलब दे रखा है कि पाँच से कम है उनके लिए ऑटोमेटिक सारे कॉलेज चॉइस करना होगा। और नेक्स्ट में दो दिन आपको दिए जाएंगे कॉलेज चॉइस के लिए, काउंसलिंग के लिए इत्यादि। और इसके बाद नेक्स्ट है कि आप इसमें नेक्स्ट है कि अगर दो दिन आपको दिया जाएगा, पहला दिन और दूसरा दिन, तो मान लीजिए दूसरा दिन जो आप चॉइस चेंज कर देते हैं या लास्ट डे तक आपने चेंज नहीं किया, इसके बाद चेंज नहीं होगा, फ्रीज कर दीजिएगा, मतलब लॉक कर दीजिएगा आपका चॉइस को। अब काउंसलिंग के लिए मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी और स्टूडेंट का जो डैशबोर्ड होगा, मतलब आप लॉगिन कीजिएगा तो वहाँ पे आपको डैशबोर्ड में आपका रैंकिंग दिखाएगा, कितने रैंक पे आप हैं, आपका सीट के अनुसार वहाँ पर रैंकिंग दिखाया जाएगा कि किस तरह से आपका रैंकिंग है, आप सीट जितना सीट है उसके अंदर में आपका नंबर आ रहा है या नहीं आ रहा है। जो रैंक दिखाया जाएगा वो डायनेमिक होगा, डायनेमिक मतलब चेंज करेगा। मान लीजिए पहला कैंडिडेट जिन्होंने कॉलेज का चॉइस किया उसका नंबर है पचास और अभी तक वही केवल चॉइस किया उस कॉलेज को, तो फर्स्ट पर रहेगा। मान लीजिए दूसरा कैंडिडेट आता है और उसका नंबर है साठ, वो उसी कॉलेज को चॉइस कर लिया तो इसका नंबर हो जाएगा सेकंड और इसका फर्स्ट हो जाएगा। मान लीजिए तीसरा आता है उसका सत्तर है तो फिर ये फर्स्ट हो जाएगा और ये सेकंड हो जाएगा, ये थर्ड हो जाएगा। इस तरह से चेंज होता रहेगा, डायनेमिक रहेगा। जैसे नंबर ऑफ कैंडिडेट आएंगे, ज़्यादा नंबर वाले कम नंबर वाले, उसके अनुसार आपका रैंक एडजस्ट होता जाएगा। और नेक्स्ट है, और नेक्स्ट दिखा रहे हैं यहाँ पे कि जो आपको रैंक दिखाया जाएगा उसमें कोई गारंटी नहीं है कि वो आपका जो चॉइस है वही रहेगा। और इसके बाद नेक्स्ट है, और इसमें है कि आप कितने बहुत सारे मतलब आपके पास प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा दिया जाएगा, मतलब अनलिमिटेड प्रोबेबिलिटी है कि आप अलग अलग कॉलेज को काउंसलिंग नेम देकर चेक कर सकते हैं कि आपका रैंक आ रहा है या नहीं रहा है। मान लीजिए कि आपने कानपुर सेलेक्ट किया तो कानपुर में आपका रैंक मान लीजिए पाँच दिखा रहा है, तो आप बोले कि नहीं यहाँ नहीं देखेंगे, मुंबई, मुंबई चेक किया तो आपका दो दिखा रहा है। तो इस तरह आप चेक करके वहाँ पे आप अपना रैंक फिक्स कर सकते हैं, मतलब बार बार चेक कर सकते हैं अपना रैंक को किसमें कितना दिखा रहा है अकॉर्डिंग टू फर्स्ट चॉइस। यहाँ पे नेक्स्ट है सेवन नंबर पे पेमेंट फ़ी, आपको काउंसलिंग फ़ी जमा करना होगा। दो दिन आपको टाइम दिया जाएगा, दो दिन काउंसलिंग का जो कॉलेज चॉइस का जो डेट है उस दो दिन के अंदर में आपको पैसा पे करना होगा। जो पैसा पे करेगा उसी का ही मेरिट लिस्ट में नाम दिया जाएगा, अदरवाइज नहीं दिया जाएगा। नेक्स्ट है आठवें नंबर पे, इसमें दे रखा है कि इसके बाद जब आपका स्टडी ऑफ चॉइस कंप्लीट हो जाएगा दो दिन के बाद, जो इसका मेरिट लिस्ट आएगी, मेरिट लिस्ट जो रहेगा वो आपका बेस्ट रहेगा A I C E T marks के अनुसार। और जो कैंडिडेट को इंस्टीट्यूट अलाउट किया जाएगा जिसके लिए वो योग्य है उसको अलाउट कर दिया जाएगा। और नेक्स्ट दे रखा है इसमें कि अगर कैंडिडेट का फर्स्ट चॉइस कॉलेज नहीं अलॉट होता है तो आ, तो वो सेकंड चॉइस उसको कॉलेज अलॉट कर दिया जाएगा। मतलब बहुत सारा चॉइस रहेगा आपका एक से लेकर पाँच तक। तो मान लीजिए फर्स्ट चॉइस के लिए आपका नंबर कम है तो सेकंड चॉइस आपको दे दिया जाएगा, अगर सेकंड में कम है तो थर्ड चॉइस आपको कॉलेज दे दिया जाएगा। और कैंडिडेट इस सारे डिटेल्स को लॉगिन करके अपने लॉगिन पैनल में जाकर दे सकता है और प्रिंट आउट ले सकता है। नेक्स्ट है, और इसके बाद क्या होगा, प्रोविजनल एडमिशन होगा। प्रोविजनल एडमिशन क्या होता है, इसमें जब आप पेमेंट कर दीजिएगा, फ़ी पेमेंट कर दीजिएगा और अपना जो जिस इंस्टीट्यूट का आपका अलॉटेड, जो इंस्टीट्यूट आपको अलॉट किया गया है उससे नोटिफिकेशन के अनुसार आप प्रोविजनल एडमिशन के लिए योग्य हो जाइएगा जाइएगा। कहाँ जाना है आपको? तो नियरेस्ट जो सबसे नज़दीक एन एस टी I है उसमें आपको जाना होगा। तो आप देख सकते हैं, आप जहाँ रहते हैं वहाँ से सबसे नज़दीक में N S T I college कौन सा है जो आपके नज़दीक में हो, वहाँ जाकर आप एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन वो प्रोविजनल एडमिशन होगा, वो फाइनल एडमिशन नहीं है। और इसके बाद आपको सारा डॉक्यूमेंट्स ले जाना होगा ओरिजिनल। आप देख सकते हैं यहाँ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लिखा हुआ है। और इसके बाद जो N S T I college है वो आपको वेरीफाई करेगा फिजिकली, मतलब आपको वहाँ रहना है और आपके प्रेजेंट में ही आपको वेरीफाई करेगा। इसके बाद आपके पास जनरेटेड फॉर्म पोर्टल, आपको एक डॉक्यूमेंट्स लेटर मिलेगा, आपके लॉगिन पैनल से आपको जनरेट करके दिया जाएगा, उस पर वो लोग साइन करके दे देंगे आपको। और नेक्स्ट है कि डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताया कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाना है वहाँ पे वेरीफाई कराने के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं डॉक्यूमेंट्स का, डॉक्यूमेंट्स के बारे में हम बताते हैं कि जो पहला डॉक्यूमेंट्स है आप देख सकते हैं यहाँ पे मांगा गया है कि counselling fee payment and institute allotment notification generated from the portal. आपका जो फी पेमेंट किए हैं वो होना चाहिए रिसिप्ट, और जो आपका कॉलेज अलॉटेड हुआ है उसका भी नोटिफिकेशन आपके पास होना चाहिए। इसके बाद आठवीं, दसवीं और ट्वेल्थ आपका सर्टिफिकेट ले जाना है अकॉर्डिंग टू कैंडिडेट। जैसे जिसका ITI आठवें पे है, जैसे वेल्डर वाले आठवें पे ITI करते हैं और ITI इलेक्ट्रीशियन वाले दसवें पे करते हैं और टेन प्लस टू पे करते हैं, तो वो सारा आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स ले जाना है, सर्टिफिकेट ले जाना है। और तीसरे नंबर पे है मार्क्स स्टेटमेंट और certificate for completing ITI degree diploma, आपको टेक्निकल डिग्री क्वालिफिकेशन का सर्टिफिकेट ले जाना है या मार्कशीट ले जाना है, दोनों में से कोई ले जा सकते हैं। इसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट आपको ले जाना है, ई डब्ल्यू एस है जो जनरल कैटेगरी में E W E W S वाले होते हैं वो अपना ले जाएंगे, पी डब्ल्यू डी वाले ले जाएंगे, हैंडीकैप वाले और एक सर्विसमैन जो कैंडिडेट है वो भी ले जाएंगे। तो इतना सारा डॉक्यूमेंट्स ले जाना है। यहाँ पे मेडिकल सर्टिफिकेट की जिक्र नहीं किया गया है, मेडिकल सर्टिफिकेट का जिक्र नहीं है, तो मैं समझता हूँ कि इस बार शायद मेडिकल सर्टिफिकेट नहीं मांगे, तो आप लोगों को बनाने की जरूरत नहीं है। जब मांगा मांगेगा तो आपको हम बता देंगे, अभी फिलहाल इसमें जिक्र नहीं किया गया है। और यहाँ पे बहुत अच्छा चीज़ लिखा हुआ है, बहुत अच्छी चीज़ है, आप इसको ध्यान से समझ लीजिए। यहाँ पे लिखा है कि फर्स्ट राउंड ट्रांसफ़र ऑप्शन, आपको फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में ट्रांसफर ट्रांसफ़र ऑप्शन दिया जाएगा। वो कैसे दिया जाएगा उसके बारे में यहाँ जिक्र किया गया है, शॉर्ट में आपको हम बता देते हैं। इसमें बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो प्रोविजनल एडमिशन ले लिए लेकिन उनको फर्स्ट चॉइस नहीं मिला है। जिन कैंडिडेट को फर्स्ट चॉइस नहीं मिला है उनके लिए एक ऑप्शन आएगा आफ्टर प्रोविजनल एडमिशन के बाद। प्रोविजनल एडमिशन सबका हो जाए उसके बाद एक ऑप्शन आएगा कि जिनको फर्स्ट चॉइस कॉलेज नहीं मिला है उनके लिए एक ऑप्शन दिया जाएगा। ऑप्शन क्या है कि वैसे कैंडिडेट जो एडमिशन ले चुके हैं प्रोविजनल एडमिशन, दूसरा पहला होगा, दूसरा में लिखा है।
दूसरा में यही लिखा है कि जो जिनका फर्स्ट चॉइस नहीं मिला है कॉलेज, और तीसरे नंबर पे लिखा है कि वो अपना चॉइस को चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए फर्स्ट चॉइस आपको नहीं मिला, आप आप संतुष्ट नहीं है उस कॉलेज से जहाँ पे आपने प्रोविजनल एडमिशन लिया है, तो आपको एक कॉलेज चुनने के लिए चांस दिया जाएगा, केवल एक कॉलेज, एक से ज़्यादा नहीं। एक कॉलेज को आपको चांस दिया जाएगा, आप चुन लीजिए। तो जिस कॉलेज को आपने चूज करेंगे उसमें फिर आपको आपका ट्रांसफ़र हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखना है कि जब ट्रांसफ़र होगा तो फिर वो रिवर्स नहीं होगा, मतलब जिस कॉलेज में आपने ट्रांसफ़र करा लिया और फिर दोबारा चला कि नहीं जो मुझे कॉलेज अलॉट हुआ था उसी में जाएंगे, तो फिर ये नहीं होगा, आपको एडमिशन आपका कैंसिल हो सकता है। तो आप ध्यान रखेंगे कि फर्स्ट चॉइस नहीं मिला और आपको ऑप्शन दिया जा रहा है कि आप अपना चॉइस चेंज कर सकते हैं, तो जो भी कॉलेज आपको अलॉट किया जाएगा दूसरी बार, तो आप उसमें एडमिशन लेना होगा, आपको फिर वापस नहीं होगा, मतलब आपका ट्रांसफ़र ऑटोमेटिक कर दिया जाएगा, ये इसमें लिखा गया है। तो एक अच्छी चीज़ है कि मान लीजिए अकॉर्डिंग टू इनके चॉइस नहीं दिया गया है तो इनको एक चांस मिलता है कि आप उस कॉलेज में जा सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए फर्स्ट चॉइस नहीं मिला है, सेकंड मिला और फर्स्ट चॉइस वाले कॉलेज में सीट खाली रह गया है, तो आप वहाँ जाकर एडमिशन या आप ट्रांसफ़र करा सकते हैं। यहाँ ट्रांसफ़र का ऑप्शन दिया है, जाना नहीं, आपको ऑटोमेटिक ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। यहाँ लिखा हुआ details transfer will be available. और ग्यारह नंबर पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जिनका प्रोविजनल एडमिशन हो गया है और वो संतुष्ट हैं, कॉलेज उनको अब दूसरा नहीं चेंज करना है, तो वो अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेकर उस कॉलेज में जाना है जिस कॉलेज में एडमिशन हुआ है, मतलब जहां आप पढ़ना चाह रहे हैं। प्रोविजनल एडमिशन कहीं भी हो सकता है, लेकिन ओरिजिनल एडमिशन जिस इंस्टीट्यूट में आपको जाना है पढ़ने के लिए वहाँ चले जाएंगे, जहाँ जिस दिन से क्लास शुरू होगा उस दिन आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना होगा। अब आते हैं हम सेकेंड राउंड काउंसलिंग पे। सेकेंड राउंड काउंसलिंग कैसे होगा और इसमें क्या-क्या प्रोसेस है। तो सेकेंड राउंड काउंसलिंग के लिए हमको बता दें कि वैसे कैंडिडेट जिन्होंने फर्स्ट काउंसलिंग में फर्स्ट काउंसलिंग में एडमिशन नहीं लिया है या प्रोविजनल एडमिशन लेने के बाद कैंसिल कर लिए हैं, मतलब फर्स्ट काउंसलिंग में वो एडमिट नहीं हुए हैं, एडमिशन नहीं लिए हैं, उनके लिए सेकंड काउंसलिंग में जगह दिया जाएगा, उनको भी दिया जाएगा। और जिनका फर्स्ट काउंसलिंग में नाम नहीं आया, आया है उनको भी उसमें चांस दिया जाएगा, दोनों को। मान लीजिए जिनका फर्स्ट काउंसलिंग में नाम आया था और उन्होंने एडमिशन नहीं लिया, वो भी इसमें सेकंड काउंसलिंग में उनका भी नाम देगा, और जिनका फर्स्ट काउंसलिंग में नाम नहीं दिया था उनका भी नाम इसमें देगा। और ये तो पहला हो गया। दूसरे पे देखिए लिखा है कि second second round counselling will be opened for all seats not selected and admission not taken by candidate in first counselling. सबको चांस दिया जाएगा जो फर्स्ट काउंसलिंग में नहीं लिया है और जिनका से फर्स्ट काउंसलिंग में नाम नहीं दिया, दोनों के लिए है। तीसरे नंबर पे है कि जिन्होंने काउंसलिंग फ़ी पे नहीं किया है और फर्स्ट काउंसलिंग फ़ी फर्स्ट काउंसलिंग में उन्होंने काउंसलिंग फ़ी पे नहीं किया और एडमिशन नहीं लिया है, वो काउंसलिंग फ़ी पे करके एडमिशन में भाग ले सकते हैं। मतलब मान लीजिए फर्स्ट काउंसलिंग हुआ, एडमिशन फ़ी था, काउंसलिंग फ़ी उन्होंने पे नहीं किया था और उसमें भाग नहीं लिया था, लेकिन उनको एक चांस दिया जाएगा सेकंड काउंसलिंग में कि आप फिर से पेमेंट कर दीजिए और इसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। नेक्स्ट है, मान लीजिए कोई कैंडिडेट ऐसा है जिनका बहुत ज़्यादा नंबर था, अस्सी नंबर था, उन्होंने फर्स्ट काउंसलिंग में एडमिशन नहीं लिया और सेकंड टाइम और सेकंड काउंसलिंग में वो बोल एडमिशन लेने के लिए उन्होंने अपना रजिस्ट्रेशन कर दिया, फी पे कर दिया और बोला कि अब हमको फर्स्ट चॉइस वाला कॉलेज चाहिए। ऐसा वो नहीं बोल सकता है कि मेरे से कम नंबर वाले का फर्स्ट में एडमिशन हो गया और मुझे क्यों नहीं हुआ, मुझे भी दीजिए, ऐसा नहीं बोल सकता है क्योंकि वो पहले काउंसलिंग में भाग नहीं लिया है, इसीलिए इसी वजह से उसको ऐसा नहीं बोल सकता और उसका एडमिशन अकॉर्डिंग टू जो सीट अवेलेबल है उसके अनुसार होगा, ये लिखा गया है इसमें। और नेक्स्ट है कि all candidate who है पेड काउंसलिंग फी, कि जिन्होंने काउंसलिंग फ़ी पेमेंट कर दिया है फर्स्ट काउंसलिंग में, तो वो सेकंड काउंसलिंग में उनको फ़ी पेमेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिक इसमें अपना चॉइस दे सकते हैं। तो क्लियर है कि जो फर्स्ट काउंसलिंग में पेमेंट कर दिया है और उनका ना एडमिशन नहीं हो पाया तो सेकंड काउंसलिंग में उसको पे, पे कोई भी फी पे करने की ज़रूरत नहीं है। और नेक्स्ट है तेरह नंबर पे, और यहाँ पे जिक्र किया गया है कि ओपनिंग ऑफ अनफिल्ड सीट, यहाँ पे बहुत सारा सीट आपको दिखाया जाएगा जिसमें एडमिशन नहीं लिया गया है मॉप अप राउंड के लिए, मॉप अप राउंड के लिए लास्ट राउंड के लिए दिखा, दिखाना शुरू हो जाएगा आपके डैशबोर्ड में, आपको शो करना शुरू हो जाएगा इतना सीट बचा हुआ है, आप उस पर एडमिशन ले सकते हैं। तो इसको इंपॉर्टेंट ज़्यादा नहीं, नेक्स्ट टाइम हम बताते हैं। इसमें चौदह पे चलते हैं। चौदह नंबर पर दिया है कि second round transfer option available हो जाएगा जब आपका दो दिन दिया जाएगा टाइम आपको सेकेंड काउंसलिंग के लिए, जब आपका चॉइस क्लोज किया जाएगा उसके बाद मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी और इसके बाद ट्रांसफ़र ऑप्शन आएगा। मतलब आप प्रोविजनल एडमिशन ले चुके होंगे और इसके बाद अगर आपके चॉइस के अनुसार कॉलेज आपको अलॉट नहीं हुआ है तो आपके पास एक चांस आपको दिया जाएगा कि आप अपना कॉलेज चेंज कर सकते हैं। और इसमें भी कंडीशन वही है कि जिनको फर्स्ट चॉइस नहीं मिला है वही चेंज कर सकते हैं। मतलब सारा डिपेंड है फर्स्ट चॉइस पे ही है, फर्स्ट चॉइस आपका कैसा है। फर्स्ट चॉइस अगर आपको नहीं मिला है तभी ये फैसिलिटी आपको दी जा रही है कि आप इंस्टीट्यूट को चेंज कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू आपका अब जितना सीट अवेलेबल है उसके अनुसार।
और आपको यहाँ पर दे रखा है कि केवल आपका वन चॉइस फॉर चेंज, एक चॉइस आप चेंज के लिए कर सकते हैं। ये नहीं कि आप तीन चार कॉलेज चॉइस में डाल रहे हैं चेंज के लिए, ऐसा नहीं है। केवल एक चॉइस को आप लॉक कर सकते हैं कि हम इसमें जाना चाहेंगे। अगर वहाँ सीट खाली होगा तो आपको वहाँ चेंज कर देगा। और ये ये चांस रहेगा आपका किस पे, अगर सीट अवेलेबल है तभी। और यहाँ पे देखिए आपको अगर सीट वहाँ खाली रहता है तो आपको वहाँ ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा, जिस कॉलेज को आपने सेकेंड काउंसिलिंग के बाद चॉइस किया है। और इसके बाद, और जब ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा, इसके बाद आपके लॉगिन पैनल में आप लॉगिन करके देख सकते हैं आपको आपको किस कॉलेज में ट्रांसफ़र किया गया या नहीं किया गया है। और एक बार जब ट्रांसफ़र हो जाएगा तो दोबारा आप रिवर्स नहीं आ सकते, फिर उसी कॉलेज में वापस नहीं आ सकते, एक बार हो गया तो हो गया। और नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे थर्ड काउंसलिंग के बारे में, जिसका नाम यहाँ पे दिया गया है M O P up round counselling. और ये होता है कि मतलब जो बचा हुआ सीट है उसके लिए। तो यहाँ पे जो फर्स्ट में लिखा गया है कि वैसे कैंडिडेट जिन्होंने एडमिशन नहीं लिया है, प्रोविजनल एडमिशन नहीं लिया है और सीट खाली है, तो इसमें आप हिस्सा ले सकते हैं थर्ड राउंड काउंसलिंग में। और वैसे कैंडिडेट जिन्होंने फ़ी अभी तक पेड नहीं किया, वो फ़ी पेड करके आप इसमें चांस ले सकते हैं। और नेक्स्ट है candidate can selected the N S T I of choice as per vacancy available. आप जितना सीट बचा हुआ है उसके अनुसार अपना चॉइस देकर इसमें एडमिशन ले सकते हैं। और आपको सबसे नज़दीकी जो एन एस टी I होगा वहाँ पे जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा सकते हैं। आपको सीट अलॉट किया जाएगा अकॉर्डिंग टू जो मेरिट लिस्ट है उसके अनुसार। और सोलह में है कि फॉर्मेट आपको S C S T O B C P W D E W S इत्यादि के लिए जो सर्टिफिकेट आपको बनवाना है उसके लिए फॉर्मेट इसके वेबसाइट पर अवेलेबल है, जहाँ पे डाउनलोड होगा, डाउनलोड सेक्शन दिया होगा वहाँ से। यहाँ पे डाउनलोड ऑप्शन है, आप देख सकते हैं ये। और यहाँ पे आप क्लिक करके इस डाउनलोड ऑप्शन का उपयोग करके सर्टिफिकेट का फॉर्मेट डाउनलोड कर सकते हैं। तो सर्टिफिकेट यहाँ बेहद इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से बनवाना होगा अकॉर्डिंग टू इसका जो फॉर्मेट है उसके अनुसार, आप अपने मन से नहीं बना सकते हैं। और इसके बाद list of N S T I location, आप प्रोस्पेक्टस में जाकर देख सकते हैं कौन कौन सा कॉलेज कहाँ है। और अंत में जिक्र हम कर देते हैं कब और किस दिन क्या क्या होने वाला है। तो पंद्रह जून आप देख सकते हैं यहाँ पे पंद्रह जून सैटरडे से, मतलब कल से क्या होगा, selection of institute, payment of fee. आपको सिलेक्शन इंस्टीट्यूट को चॉइस करना है और पेमेंट करना है फ़ी का। दो दिन आपको टाइम दिया जाएगा, सैटरडे और संडे। इसके बाद अठारह, पंद्रह सोलह ये हो गया। आ, इसके बाद अठारह को दिखा रहा है, सत्रह इसमें हाइड किया हुआ है, मतलब सत्रह को आपको वही होगा। जब आप लोग जब आप लोग पेमेंट कर दीजिएगा, इंस्टीट्यूट का चॉइस कर लीजिएगा, तो वो लोग अपने को अकॉर्डिंग तैयार करेंगे आपका लिस्ट। और अठारह को अठारह को मतलब ट्यूसडे को फर्स्ट काउंसलिंग स्टार्ट होगा। उसमें क्या होगा, allotted institute appear in the candidate login. आप लॉगिन कीजिएगा अपने लॉगिन पैनल को, आपको वहाँ पे दिखेगा सारा कॉलेज का जो जो कॉलेज वाइज जो लिस्ट जारी किएगा, आपका कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ या नहीं हुआ, उसका जानकारी आपको वहाँ मिलेगा। इसके बाद आपको जब पता चल जाएगा कि ये कॉलेज आपको मिला है और आप सेटिस्फाई हैं, तो आप नज़दीक में जो आपका नज़दीक में जो एन होगा वहाँ पे जाकर अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा सकते हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको उस कॉलेज में नहीं जाना है जहाँ पे एडमिशन लेना है, कहीं भी नज़दीक में आप करा सकते हैं और एडमिशन ले सकते हैं। और ये चलेगा कितना दिन चलेगा, उन्नीस से लेकर बाईस तक। ये सारा चीज़ होने वाला है पंद्रह से लेकर बाईस के बीच में, आप देख सकते हैं फर्स्ट राउंड काउंसलिंग होगा। तेईस जून को बेहद ही इंपॉर्टेंट चीज़ होगा, संडे को क्या होगा, ट्रांसफ़र प्रोसेस ऑनलाइन। वैसे कैंडिडेट जिनका फर्स्ट चॉइस नहीं मिला है, वैसे कैंडिडेट जिनका फर्स्ट चॉइस नहीं मिला है वो अपना ट्रांसफ़र करा सकते हैं, उनके लिए एक दिन का चांस दिया जाएगा तेईस जून को फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में। इसके बाद हम आते हैं सेकंड राउंड में। तो यहाँ पे सेकंड राउंड देख सकते हैं। सेकंड राउंड काउंसलिंग में आपको चौबीस जून से शुरू होगा मंडे से, और यहाँ भी सेम है कि आप इंस्टीट्यूट का सिलेक्शन करेंगे और वैसे कैंडिडेट जिन्होंने फ़ी नहीं पे किया था पहले वो यहाँ पर फ़ी पेमेंट करेंगे, जो कर चुके हैं उनके लिए नहीं है। इसके बाद सत्ताईस जून को सेकंड काउंसलिंग का मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा, जिसमें आपको लॉगिन करने पे आपके आईडी में कॉलेज दिखाएगा आपको कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है, और आप नज़दीकी एनएसटीआई में जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा सकते हैं, प्रोविजनल एडमिशन ले सकते हैं। ये सारा प्रोसेस चौबीस से लेकर एक जुलाई तक चलेगा। और दो जुलाई को मतलब ट्यूसडे को सेम यही कंडीशन आप लोगों के बीच आएगा कि जिनका फर्स्ट चॉइस नहीं मिला है, जिनका फर्स्ट चॉइस नहीं मिला है उनको एक चांस दिया जाएगा कि आप अपना कॉलेज चेंज कर सकते हैं। कोई एक कॉलेज जहां पे आप जाना चाहते हैं आप चेंज करेंगे, आप वहां पे आपको ट्रांसफ़र कर कर दिया जाएगा, लेकिन ट्रांसफ़र होने के बाद फिर दोबारा चेंज नहीं होगा। और इसके बाद नेक्स्ट जो फाइनल काउंसलिंग होगा, थर्ड काउंसलिंग, जिसको बोला गया है मॉप अप राउंड, और ये स्टार्ट होगा तीन जुलाई से। तीन जुलाई को सेम वही कंडीशन रहेगा, आप रजिस्ट्रेशन करेंगे वैकेंसी सीट के लिए। और चार जुलाई को मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा प्रोविजनल एडमिशन के लिए, आप जा सकते हैं नियरेस्ट जो आपका एनएसटीआई होगा वहाँ पे। और पाँच जुलाई को प्रोविजनल एडमिशन ले सकते हैं जो सीट खाली है उसके अनुसार। तो इस तरीके से आप लोगों का प्रोसेस होने वाला है। तो I think आप लोग रेडी हो चुके होंगे सारे कंडीशन के लिए। और भी कोई कन्फ्यूजन होगा तो आप हमें मैसेज करके, कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए, मेरे हिसाब से मैंने सारा जानकारी आपको दे चुका हूँ। और भी कोई बचा हो तो बताइएगा। चैनल को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कर लीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर दबाइएगा जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे एक नए वैकेंसी, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।